बॉलिवुड आक्टर रंडवीर शोरी कंगना रिनौत की तरहा हमेशा अपनी बेबाकी के लिए जाने जाते हैं सोशल मीडिया पर आक्टिव रहने वाले रंडवीर अक्सर मुद्दो पर अपनी राहे रखते हैं हाल ही में जया बच्चन के थाली में छेद करने वाले बयान पर काफी विवाद चल रहा है कई सेलिब्रिटीज जया बच्चन के सपोर्ट में आ गए तो कुछ ऐसे भी है जो इस बयान पर उनकी आलोचना कर रही है अब रनवीर शोरी ने ट्वीट करके इस बयान पर अपना रियाक्शन दिया रनवीर शोरी ने बिना जया बच्चन का नाम लेते हुए लिखा थालिया सजाते हैं ये अपने बच्चों के लिए हम जैसों को फेके जाते हैं सिर्फ टुकडे अपना टिफिन खुद पैक करके काम पे जाते हैं हम किसी ने कुछ दिया नहीं है जो है वो है जो ये लोग हमसे ले नहीं सके इनका बस चलता तो वो भी अपने ही बच्चे को दे देते आपको बता दे कि रणवीर के स्ट्वीट पर अचानक ही लोगों का ध्यान चला गया क्योंकि संसद में जैया बच्चन के बयान के बाद बॉलिवुट कलाकार दो भागों में बढ़ते नजर आए बता दे कि जैया बच्चन के ने बिना नाम लिए बीजेपी संसद रवी किशन पर निशाना साथते हुए कहा था कि कुछ लोग जिस थाली में खाते हैं उसी में छेद करते हैं जैया बच्चन के इस बयान के बाद कंगना रिनौट ने भी उनकी आलोचना की थी कंगना रिनौट ने जैया बच्चन पर वार करते हुए कहा था कि मैंने इथाली खुद सजाई और फैमिनिजम सिखाया नेक्स नाइल लाइफ की रिपोर्ट के साथ मैं हूँ कनिशक शर्मा